Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. तो आज का जो टॉपिक है वो ये है कि क्या 2000 से 3000 RANK वाले भी LIFE में अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि हमको सुनने को मिलता है कि गेट में जिन लोग का अंडर 100 RANK आएगा, अंडर 150 RANK आएगा, 200 RANK आएगा, उनको पीएसयू मिलता है। ठीक, ये बात तो सच है। उसके बाद टॉप कॉलेजेस जो मिलते हैं वो भी अच्छे RANK वाले को मिलते हैं। तो हमको कई बार ऐसा फील होता है कि दो हज़ार और तीन हज़ार RANK वाले LIFE में कभी अच्छा कर ही नहीं पाएंगे। मतलब ये एक परसेप्शन तो बन ही जाता है, जो प्रिपरेशन करते हैं उनका भी परसेप्शन बन जाता है। जबकि जब इतना बिग कंपटीशन रहता है तो ऐसा आसान नहीं है कि सबका अंडर हंड्रेड RANK आ जाए या अंडर वन फिफ्टी RANK आ जाए या अंडर टू हंड्रेड RANK आ जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो अभी मेरे को कुछ दिन पहले किसी का जो मैसेज आया था, आ, मैं किसी सेशन में बताया भी था कि उसका पैकेज इतना ज़्यादा था और उसका RANK भी बहुत पीछे था, मतलब तीन हज़ार RANK के आसपास था। आ, हाँ, ये ज़रूर है कि हम अपने आप में डाउट करने लग जाते हैं कि पता नहीं ज़िंदगी में अच्छा होगा कि नहीं, क्योंकि दो हज़ार RANK आने से लोग रोना चालू कर देते, वो लोग अपने आप को फेलियर मानना चालू कर देते, लेकिन सच ये बात नहीं है। हाँ, आप आईआईटी बॉम्बे से पढ़ रहे हो, आईआईटी दिल्ली से पढ़ रहे हो, तो आपको में कॉन्फिडेंस आ जाता है कि ज़िंदगी बहुत बेटर होने वाली है क्योंकि आप एक अच्छा परफॉर्म किए हो। जब आप पीछे किसी कॉलेज से एमटेक करते हो, किसी नॉर्मल एनआईटी से एमटेक करते हो, तो आपको ऐसा लगता है कि मैं उतना अच्छा नहीं कर पाऊंगा ज़िंदगी में, जबकि सच ऐसा नहीं है। अच्छा करने के लिए आपका बिलीव सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप अगर कम RANK आया, आपका ज़्यादा नहीं है, दो हज़ार तीन हज़ार RANK आया तो चार हज़ार RANK आ गया, और आप एक नॉर्मल से प्राइवेट कॉलेज में जाके एमटेक करना चाह रहे हो, तो उसके बाद आपको फोकस और करने की नीड होती है, क्योंकि आपको देखना होता है कि आप फिर भी बहुत सारे लोगों से पीछे हो। तो आपको देखना रहेगा कि आपको अपनी स्किल कैसे इंप्रूव करना है, आपको देखना रहेगा कि करंट अभी कैसा चल रहा है, जहाँ पे कि करंट टाइम में कौन कौन से टेक्नोलॉजी पे काम चल रहा है, आने वाला जो फ्यूचर है वो क्या होगा। तो आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ता है, प्लान करना पड़ता है। लेकिन जब आप मैच्योर हो जाते हो तो आप अच्छा डिसीजन ले पाते हो, अच्छा प्लान कर पाते हो। तो कई बार जिनके चार हज़ार तीन हज़ार RANK आ पाते हैं, जो नॉर्मल कॉलेज से भी एमटेक करते हैं, वो भी मैं जब देखता हूँ कि तीन चार पाँच साल बाद जब मैं देखता हूँ तो वो ज़िंदगी में बहुत अच्छी जगह पे पहुंच गए, मतलब वो खुद नहीं सोचे थे। अच्छा, ऐसे लोग ज़्यादा मैसेज करते हैं मेरे को, क्योंकि उनका एक्सपेक्टेशन जो होता है खुद से भी कम हो जाता है। उनको लगता है कि जैसे तैसे ज़िंदगी में दाल रोटी का इंतजाम हो जाए। पता, हाँ, हम सभी लोगों का एक बिहेवियर है कि हम ये सोचने लग जाते हैं कि अब मेरा LIFE में तो अच्छा होगा नहीं, क्योंकि मैं फेलियर ही हूँ। लोग दो हज़ार तीन हज़ार RANK को भी फेलियर मानते हैं। इंडिया में आज का टाइम ये हो गया कि किसी का तीन हज़ार RANK आ गया तो डरने लग जाता लोगों को बताने से कि मेरा तीन हज़ार RANK है, लोग हंस देंगे। और जो हंसने वाला है वो तीस हज़ार RANK ना ला पाए, स्कोर कार्ड ना ला पाए, लेकिन तो भी व्यक्ति डर जाता तीन हज़ार RANK बोल के कि तीन हज़ार RANK मतलब यार ये तो किसी का भी आ जाता होगा करके। ऐसा सच नहीं है।
ऐसा भी सच नहीं है कि आप तीन हजार रैंक आ गया। मैं मैं आज का जो सेशन है वो उन उस बात पे फोकस कर रहा हूँ कि हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, मेरा इस मेरा टेस्ट में मार्क्स नहीं आ रहा है, आ, मेरे टेस्ट में नंबर्स उतने अच्छे नहीं आ रहे, मेरा टेस्ट में रैंक नहीं आ रहा है, मेरे एक दो सब्जेक्ट लगता है लास्ट में छूट जाएंगे, तो मेरे को डर हो गया कि मैं अच्छा कर पाऊंगा कि नहीं। ये डर क्या है, अच्छा कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा? ये डर ये है कि मैं टॉप रैंक ला पाऊंगा कि नहीं। अरे हर व्यक्ति कभी टॉप रैंक ला ही नहीं सकता, कैसे ला सकता है भैया? जिसके जिसके दो सब्जेक्ट छूट जाएंगे वो टॉप टू हंड्रेड भी कैसे आ जाएगा? ऐसा पॉसिबल है क्या? लेकिन आपकी जिंदगी कोई ले लेगा आपसे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। या आप जिंदगी में अच्छा नहीं कर पाओगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कल मेरा एक सब्जेक्ट नहीं हुआ था सर तो मेरा तो रैंक नहीं आ पाएगा। सच बात है, रैंक नहीं आ पाएगा। रैंक नहीं आ पाएगा इंडिया में मतलब है टॉप हंड्रेड, टॉप टू हंड्रेड, टॉप थ्री हंड्रेड, ये इंडिया का सीन है because population बहुत ज्यादा है। तो ये इंडिया का सीन है, रैंक नहीं आ पाएगा इसका मतलब कोई दस हजार रैंक की बात नहीं कर रहा है। लोग दो हजार तीन हजार रैंक को भी खराब मानते हैं, ऐसी सिचुएशन आ चुकी है, अब क्या कर सकते हैं। अच्छा, जब तक हमारी जिंदगी में जो तीन हजार चार हजार रैंक वाले लोग जब अच्छा करते हैं तो उनके बारे में इसलिए भी नहीं पता चल पाता है क्योंकि उनको अच्छा करने में टाइम लग जाता है। हम हमेशा प्रेजेंट टाइम पे जब बात करते हैं तो जिनका रैंक अच्छा आता है उनके इंटरव्यू छपते हैं, उन, उन, उन एक आधे साल बाद उनका प्लेसमेंट अच्छी जगह हो जाता है तो उन्हीं के बारे में बात होती है। जिसका रैंक पीछे आता है उसको टाइम लगता है और टाइम लगने के बाद जब उसकी स्टोरी बड़ी बन जाती है तब तक वो दुनिया के सामने कितने लोगों को पता चलता होगा, उसके फ्रेंड लोगों को पता चलता होगा। तो इन जनरल प्रिपरेशन करने वालों को नहीं पता चल पाता, ऐसा मेरे को लगता है। तो प्रिपरेशन करने वाले हमेशा ऐसा सोचते हैं कि यार जो इंटरव्यू जिनका चल रहा है, जिनकी बातें चल रही है, उनका तो गजब का रैंक है, तो ये थॉट प्रोसेस बन जाता है। अच्छा, अब अब कैसे करें, मतलब कि अब लोगों को ढूंढे, सर्च करे कि भाई जिन जिन लोगों का चार हज़ार पाँच हज़ार रैंक था उनकी ज़िंदगी में पाँच दस साल बाद क्या अच्छा हुआ, ऐसे ऐसे बड़ा नंबर है, अच्छा खासा नंबर मिल जाएगा आपको। लेकिन वही है कि जब आप प्रिपरेशन करते हो तो आप अपने आप से इतना एक्सपेक्टेशन करते हो कि आपका रैंक मार्क्स नहीं आ रहे अभी टेस्ट में तो आप टेस्ट देना छोड़ दोगे, आपका दो सब्जेक्ट रेडी नहीं तो आप गेट की प्रिपरेशन छोड़ दोगे, जबकि ये सब होने के बाद भी आपका चार हजार तीन हजार रैंक आ सकता है और आप जिंदगी में बहुत अच्छे मुकाम तक पहुंच सकते हो। बट हमारी सोसाइटी में हमारे चारों साइड यही बात होती है कि यार अच्छा रैंक के बिना तो जिंदगी में कुछ नहीं रखा है, वही जिंदगी सर, वही एमटेक करने पहुंचेंगे, वही स्ट्रगल होगा। हाँ स्ट्रगल होगा, स्ट्रगल के बाद ही लोग हीरो बनते हैं। क्वेश्चन ये है कि जब स्ट्रगल होगा तब आप हीरो बनते हैं ना। तो ऐसे कैसे होगा कि इतनी स्मूथ लाइफ चलेगी करके? नहीं होता है। जब भाई स्मूथ लाइफ कैसे चल पाएगी? स्मूथ लाइफ नहीं चल पाएगी ना। जब आप चार हजार रैंक ला के आओ तो स्मूथ लाइफ कैसे चल जाएगी? आपको क्या लग रहा है? जिंदगी तो स्ट्रगल का दूसरा नाम है ना, ऐसा थोड़ी है। तो मैं ये बोल रहा हूं कि आप जब प्रिपरेशन करते हो तो आप अपना बेस्ट ट्राई करो, लेकिन आपके एक सब्जेक्ट ना रेडी होने से गेट को लेफ्ट कर देना, टेस्ट में स्कोर ना आने से लेफ्ट कर देना क्योंकि मेरा तो अच्छा स्कोर नहीं आएगा। अरे भैया, खराब स्कोर इंडिया में चार हजार रैंक को खराब स्कोर बोलते हैं, जबकि वो खराब स्कोर है नहीं, वो सीन ऐसा बन चुका है। आपके अच्छे होने के चांसेस उसके बाद भी।
जब आप चीज़ों से भागते हो तब टफ होगा, तब तो दस हज़ार की जॉब भी मिलना टफ हो जाएगा, क्योंकि आप भागते हो, आप टफ चीज़ों को हैंडल नहीं करना चाहते। आप में इतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि चार हज़ार रैंक ला के मैं दुनिया चेंज कर सकता हूँ। ये कॉन्फिडेंस वाली बात इंपॉर्टेंट है। अब हम जिस कॉलेज से, मैं तो इंजीनियरिंग किया हूँ बस, मैं तो एमटेक भी नहीं किया हूँ, तो मैं जिस कॉलेज से किया हूँ उस कॉलेज का नाम तो कोई इंडिया में जानता भी नहीं होगा, उस कॉलेज का तो कोई नाम भी नहीं जानता इंडिया में। एक नॉर्मल सा प्राइवेट कॉलेज जो स्टार्ट ही हुआ था उस समय, एक साल पहले कॉलेज ही बना था, मान्यता ही उसको एक साल पहले मिली थी, तो, तो हम कैसे हीरो बन गए फिर? मैं बोल रहा हूँ कि अच्छा टाइम लगा, ऐसा नहीं कि बी करके मैं निकला और मैं हीरो बन गया। दो लोगों को पढ़ाता था, फिर चार लोगों को पढ़ाता था, तो टाइम लगता है। मैं ये, ये यकीनन बोल रहा हूँ। और गेट में भी मेरा कोई ऐसा कोई खास स्कोर नहीं था। तो मैं बोल रहा हूँ कि ये बात समझना पड़ेगा कि एक अच्छा जब आप क्रिएट करने वाले हो तो वो एक टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, और स्पेशली नॉर्मल लोगों को टाइम लगता है। नॉर्मल लोग बोलने का मतलब है जो सुपर हीरो नहीं है, जिनकी ज़िंदगी सुपर हीरो समान नहीं चलती है, जिनको थोड़ा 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 बड़े बहुत स्ट्रगल के बाद मिलता है। अपने पे बिलीव बनाए रखो, अपनी प्रिपरेशन को हार्म मत करो ये सोच के कि मेरा अच्छा रैंक नहीं आएगा। अच्छा रैंक मतलब अब, अब आप उसको डिस्ट्रॉय कर दोगे कि मेरा तो सर लगता नहीं तीन सौ रैंक आएगा, तो भैया आपके बारे में क्या बोल सकते हैं जिसको खुद पे कॉन्फिडेंस नहीं है, जो एक तरीका खोज रहा है कि मेरा रैंक आ जाए और मैं कैसे भी करके किसी की जॉब ले लूँ और मेरी ज़िंदगी सेफ हो जाए। ऐसी ज़िंदगी अगर आप चाह रहे हो कुछ तरीके से बस मेरा रैंक आ जाए बस, इसका मतलब है कि आप में बिलीव सिस्टम की कमी है और आप ना आगे भी स्ट्रगल करेंगे। अगर आपको एक कॉन्फिडेंस है कि नहीं मैं सही हूँ, मैं मेहनत भी कर लूँगा और मैं स्ट्रगल भी होगा तो कर लूँगा, कल गेट में रैंक अगर मेरा इधर उधर शिफ्ट होगा तो मेरी ज़िंदगी को छीन नहीं सकता, मैं अपनी ज़िंदगी को एक बेटर मुकाम तक पहुँचा दूंगा। ऐसा नहीं हो सकता कि मैं मतलब रोड पे आ जाऊंगा और दस हज़ार और आठ हज़ार की जॉब नहीं मिलेगी और खाने के लाले पड़ जाएंगे। मतलब अगर इतना कॉन्फिडेंस भी नहीं है तो फिर इंजीनियरिंग करने का फ़ायदा क्या हुआ? आपको इंजीनियर बनाया कौन है जिसको ये कॉन्फिडेंस नहीं है, जो इस, इस बात के लिए डर रहा है कि अगर मेरा रैंक नहीं आएगा तो मेरी रोजी रोटी भी खतरे में पड़ जाएगी, तो आपको इंजीनियर कौन बनाया, क्यों आप इंजीनियरिंग करने आए, ये क्वेश्चन आता है ना। इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए। अच्छा, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि रैंक नहीं लाना चाहिए, रैंक के लिए सब ट्राई करते हैं, सबको ट्राई करना चाहिए, अपना बेस्ट एफर्ट देना चाहिए, बट ऐसा नहीं होगा कि कल मेरा रैंक हिल जाएगा तो मेरी ज़िंदगी हिल जाएगी, ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा तभी हो सकता है जब आप में कॉन्फिडेंस की कमी हो। भाई थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, ऐसा थोड़ी है, टाइम लगने दो, it's okay कभी कभी, लेकिन ये सोच के प्रिपरेशन में आप अपने साइड से कोई कमी नहीं रख सकते। आप अपना बेस्ट दो, क्योंकि जब आप बेस्ट देते हो और मिलता नहीं बेस्ट है, तब वो एक प्रोसेस में जाता है, लेकिन आपका जो बेस्ट एफर्ट और इंटेंट था वो आपको एक दिन बहुत सही जगह पे पहुंचा देता है। इस बात का ध्यान रखिए। इसलिए 2000 से 3000 रैंक हो, 3000 से 4000 रैंक हो, यकीन मानिए अपने आप को अगर आप अच्छे तरीके से कैरी करोगे तो आप तो भी एक अच्छी स्टोरी क्रिएट कर लोगे ज़िंदगी की। अच्छी स्टोरी मतलब सच में अच्छी स्टोरी। मैं तीन लाख चार लाख पैकेज की बात नहीं कर रहा हूँ ईयरली, अच्छी स्टोरी, अच्छी स्टोरी याद रखिएगा इस बात को, है ना। कॉन्फिडेंस रखिए, अपने टाइम को यूटिलाइज कीजिए, फोकस रहिए। और लोग क्या बोलते हैं, दुनिया क्या बोलती है, कितने रैंक में ज़िंदगी बनती है, ये सब ये सब टाइम पास बातें हैं, गॉसिप वाली बातें, इग्नोर मारा करो इन सब बातों को, अपने पे फोकस करो। अच्छे लोगों की नीड आज भी दुनिया को, इंडिया को क्या, पूरी दुनिया को अच्छे लोगों की नीड है। अच्छा डिसिप्लिन पर्सन, ऑनेस्ट पर्सन, थोड़ा स्मार्ट अप्रोच के साथ कोई वर्क करता है, ऐसे लोगों की नीड पूरे दुनिया में है। तो आप ऐसे बनो ना, कल अगर आपका रैंक नहीं भी आ पाया और आप अगर ऐसा बिहेवियर आपका है, ऑनेस्टी आपके अंदर है, ह्यूमैनिटी आपके अंदर है, आप स्मार्ट अप्रोच के साथ एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, ये आज की डेट में इंपॉर्टेंट हो गया। तो स्मार्टनेस कपड़े पहनने से नहीं आएगा, स्मार्टनेस ब्रांडिंग वाली चीजों से नहीं आएगा, स्मार्टनेस इंटरनल स्मार्टनेस इंपॉर्टेंट है। आप काम को कैसे एग्जीक्यूट करते हो, डिसिप्लिन अपने आप में कितना अच्छा है, ये सब चीजों से एक पैकेज बनता है। और ऐसे लोगों की जरूरत पूरी दुनिया को आज भी है और पचास साल बाद भी रहेगा, क्योंकि ऐसे लोगों का कोई अल्टरनेटिव नहीं होता है। अपने आप को वैसा बनाने का ट्राई करो, ठीक है। आई होप आप मेरी बातों को अंडरस्टैंड करते होंगे। Okay, thank you.